Shiv Sena आखिर किसकी है? इस सवाल पर छिड़ी सियासी और कानूनी जंग के बीच Dussehra आ गया। दशकों पुरानी रैली की परंपरा के चलते ये दिन पार्टी के लिए खास है, लेकिन दो गुट हो जाने के चलते समीकरण बिल्कुल ही बदल चुके हैं। मामला भले ही भारत निर्वाचन आयोग यानी ECI के पास लंबित हो, लेकिन मुंबई के दो मैदानों पर दो रैलियां अनौपचारिक रूप से ये फैसला कर देंगी कि असली शिवसेना कौन सी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाले समूह की प्रवक्ता शीतल महात्रे लाखों सैनिकों के जुटने की बात कह रही हैं। उन्होंने कहा कि MMRDA मैदान पर होने वाले रैली में 3.5 से 4 लाख लोगों के पहुंचने की उम्मीद है। पार्टी समर्थकों के लिए भोजन और पार्किंग की खास व्यवस्था की गई है। उधर ठाकरे गुट का भी दावा है कि कार्यकर्ताओं का सैलाब उमड़ने वाला है। कहा जा रहा है कि शिवसेना को दोनों गुटों के समर्थकों के लिए 5000 से ज्यादा बसें, छोटे वाहन और कार, विशेष ट्रेन की व्यवस्था की गई है। मीडिया रिपोर्ट्स में सूत्रों के हवाले से ये भी कहा जा रहा है कि शिंदे कैंप की तरफ से कम से कम 3000 निजी बस तैयार की गई है। इसके अलावा 4000 टैक्सी समर्थकों को मैदान पर लाएंगे। वहीं ठाकरे गुट ने शिवाजी पार्क तक लोगों को लाने के लिए 700 बसें बुक की हैं। आपको बता दें, 1966 में यानी शिवसेना के गठन का साल, तब से शिवाजी पार्क में dussehra rally का आयोजन हो रहा है। लेकिन इस बार उद्धव ठाकरे को इसके लिए भी कानूनी संघर्ष करना पड़ा। असली शिवसेना होने का दावा कर रहे शिंदे कैंप ने भी शिवाजी पार्क में रैली के लिए आवेदन दिया था, लेकिन कोर्ट ने उद्धव के हक में फैसला सुनाया। वहीं शिंदे गुट बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में रैली करवाने वाला है। तो सवाल उठता है कि रैली में आखिर क्या खास होने वाला है। संभावनाएं जताई जा रही हैं कि दोनों नेता शस्त्र पूजा के बाद रात करीब 8 बजे भाषण दे सकते हैं। कहा जा रहा है कि उद्धव के बेटे और शिवसेना विधायक आदित्य ठाकरे पहली बार दशहरा कार्यक्रम में भाषण दे सकते हैं। वहीं सीएम एकनाथ शिंदे भी पार्टी के नए झंडे का अनावरण और एक गाना भी जारी कर सकते हैं। इसके अलावा शिंदे की रैली में शस्त्र पूजा के लिए 50 फीट ऊंची तलवार भी रखी जाएगी। चलिए आपको बता देते हैं कि dussehra rally को लेकर आखिर कैसी व्यवस्थाएं रखी गई हैं। खबर है कि मुंबई में सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए 3200 अधिकारी, 15,200 पुलिस कर्मी, SRPF के 1500 जवान, होमगार्ड के 1000 जवान, 20 quick response team, 15 bomb detection and disposal squad team तैनात किए गए हैं। इसके अलावा BKC में मुंबई पुलिस और ट्रैफिक के 2000 जवान, 5-6 DCP और 15 से 16 ACP तैनात रहने वाले हैं। Video desk, amarujala.com।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।